नमस्कार दोस्तों, मैं UMESH Sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ऑप्शन चेन की एक ऐसी स्ट्रेटेजी जिसके बेस पे आप ऑप्शन चेन का डेटा देखकर, जिसमें आप ओपन इंटरेस्ट के सपोर्ट और रेजिस्टेंस की वैल्यू देखकर आप वहां से बाइंग और सेलिंग कर सकते हैं। वीडियो बनाने का मेरा मकसद क्या है, पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा। अगर आप देखेंगे बाजार में कंटिन्यूशन पैटर्न देखने को मिल रहा है, मार्केट में एक अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है, डेली बाजार में एक तेजी देखने को मिली है। अठारह सात सौ से अगर आप बात करेंगे तो nifty 19,340 आ चुका है, वो भी कुछ दिनों में, 3 से 4 दिन में। बट अभी काफी लोग ये सोचे कि बाजार का ट्रेंड तो बहुत अप है, क्या इस ट्रेंडिंग मार्केट में कोई बाइंग की पोजीशन बनाए? क्योंकि अगर बाइंग की पोजीशन बनाएंगे तो स्टॉप लॉस बहुत बड़ा होगा, सेलिंग की पोजीशन बनाने की कोशिश करेंगे तो वहां पे आपका स्टॉप लॉस कट जाएगा क्योंकि मार्केट का ट्रेंड पॉजिटिव है। तो रिटेल ट्रेडर एक सोचता है कि यार मैं यहाँ पे इस तरह इस, इस तरीके की मार्केट में क्या करूं। तो आज इसका सोल्यूशन मैं देना चाहूंगा और इस सोल्यूशन के बारे में आज हमने बात करी थी आज सुबह के लाइव स्ट्रीमिंग में। अगर आप हमारी मॉर्निंग की लाइव स्ट्रीमिंग ज्वाइन नहीं करते हैं तो उसको ज्वाइन करना मत भूलिएगा। मॉर्निंग में ही हम काफी अपडेशंस होती हैं मार्केट की, वो आपको दे देते हैं। तो आज की वीडियो में समझेंगे ऑप्शन चेन का डेटा, किस तरीके से ऑप्शन चेन में सपोर्ट और रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं, किस तरीके से आप अनवाइंडिंग को समझ सकते हैं, वो सारी चीजें आज की वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो आज की वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पे मैं पहले तो nifty का चार्ट आपको दिखाना चाहूंगा। मेरे पीछे देख रहे हैं दोस्तों nifty का चार्ट, और nifty की अगर मैं बात करूं तो nifty की आज की क्लोजिंग जैसे कि हमने पहले आपको बताई थी वही है 19,340 रुपए की। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा जूम करके बताना चाहूंगा तो बाजार देखेंगे तो बाजार का ट्रेंड किस तरीके से देखने को मिल रहा है। लगातार बाजार में एक तेजी देखने को मिल रही है, गैप देखने को मिला, तेजी देखने को मिली, एक गैप देखने को मिला और फिर से तेजी देखने को मिली। आज का बाजार इतना बोरिंग, इतना कंसोलिडेट था कि पूरे दिन मार्केट 19,300 के आसपास ही मंडराता रहा। एक बार 19,270 भी आया था, लगा कि एक मार्केट में फॉल देखने को मिल सकता है, बट बाजार में फिर से एक तेजी दिखाई। और अभी रिसेंटली अगर बात करें तो यहां से अगर हम देखेंगे तो बाजार में एक इधर इस जगह पे एक रेजिस्टेंस भी आपको देखने को मिला है। ये एक मेजर रेजिस्टेंस है और ऐसा लग रहा है कि कल के दिन अगर मार्केट 19,350 के ऊपर सस्टेन करेगा तो फिर आप क्या एक रेजिस्टेंस सपोर्ट का लेवल निकाल के नेक्स्ट टारगेट आप जो लेंगे वो 19,400 का ले सकते हैं। बट क्या आज बाजार में जब एक तेजी देखने को मिली थी इस जगह पे, तो क्या आप यहाँ पे आप बाय की पोजीशन बना सकते थे? ये मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। अगर यहाँ पे आप बाय पोजीशन बनाते तो स्टॉप लॉस आपका वहां पे काफी बड़ा हो जाता। तो जब भी हम Technical Analysis करते हैं चार्ट पे, अब अगर हमें कोई ट्रेड लेना होता है तो कई बार हमें कोई हमारा जो बाइंग और सेलिंग का सेटअप है वो देखने को नहीं मिलता, तो उस केस में हमें जाना चाहिए कहाँ पे, ऑप्शन चेन पे, ऑप्शन चेन के डेटा को समझना चाहिए। अब यहाँ पे मैं कुछ नई चीज़ है दोस्तों जो आपको समझाने वाला हूँ और आशा करूंगा इसको आप बिल्कुल ध्यान से समझेंगे। तो ये क्या लिया हमने, ऑप्शन चेन का डेटा लिया। अब जो मॉर्निंग में हमने ऑप्शन चेन का डेटा देखा था तो बाजार में जैसे कि 19,300 का एट द मनी था, बाजार 19,300 के आसपास चल रहा था। जब 270, 280, 19,000 के आसपास चल रहा था तो वहां पे हमने चेक करा और यह चीज हमने बताई भी थी कि 19,000 में जो ओपन इंटरेस्ट था अगर हम इसकी बात करें वो कुछ अस्सी हजार के आसपास था, अस्सी लाख के आसपास था। ये हमारा क्या था, ओपन इंटरेस्ट था, अस्सी लाख के आसपास ओपन इंटरेस्ट हमने देखने को मिला था। और अगर हम 19,350 की कॉल की वैल्यू देखें, यानी कि कॉल राइटिंग जो थी उसका जो ओपन इंटरेस्ट था वो देखने को मिला था कुछ 40 लाख के आसपास। 40 लाख का ओपन इंटरेस्ट हमें किसका 19,350 के आसपास देखने को मिला। अब क्या हुआ, हमने सोचा कि भैया यार 19,300 की स्ट्राइक में जो कॉल का ओपन इंटरेस्ट है वो अस्सी हजार के आसपास है, जो कि काफी ज्यादा था। ये जितनी भी वैल्यू है, जितनी भी स्ट्राइक है, सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट हमें यहाँ पे देखने को मिला था। और अगर हम बात करें यहाँ पे 19,400 में, तो 19,400 में जो ओपन इंटरेस्ट था वो काफी कम देखने को मिला था। यानी कि अगर देखेंगे तो अभी फिलहाल इसमें 75 लाख का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिला है, बट अभी थोड़ी देर पहले जब मार्केट चल रही थी वो 3 बजे के आसपास, तो इसमें ओपन इंटरेस्ट जो था वो 1 लाख से ज़्यादा का हो गया था। आपको इसको भी समझना पड़ेगा। अगर हम पुट राइटिंग की बात करें या पुट में देखें तो पुट का जो ओपन इंटरेस्ट है वो अभी सबसे ज़्यादा जो है वो 99 लैक्स का किसमें है, यहाँ पे 19,300 की पुट में। अब इसको भी समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये भी एक एनालिसिस का पार्ट है और हमें अब अनवाइंडिंग को भी समझना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अब जब हम देख रहे हैं चार्ट पे कुछ लेवल दिख नहीं रहे यार, 19,300 चल रहा है, लगातार नए नए हाई बना रहा है और देखेंगे तो लाइफ टाइम हाई में चल रहा है, लाइफ टाइम हाई में कोई पैटर्न्स देखने को मिल रहे हैं, ट्रेड हमें बनाना है बट कैसे बनाए वो मैं आपको समझाऊंगा। अब हमने एक चीज़ नोटिस करी, हमने देखा कि भाई जब यहाँ पे 19,300 में ये 80 लाख का ओपन इंटरेस्ट देखने को हमें यहाँ पे मिला और जैसे ही मार्केट ने 19,316 का हाई बनाया, जब मॉर्निंग में 19,316 का हाई बनाया तो यहाँ पे अनवाइंडिंग देखने को नहीं मिली। ज्यादातर क्या होता है कि जब 19,300 की कॉल ज्यादा बेची होती है, यानी कि ओपन इंटरेस्ट इसमें ज्यादा है, यानी कि कॉल राइटर ज्यादा है इस स्ट्राइक पे। अब जब वो लेवल ब्रेक होता है तो क्या देखने को मिलता है, लेवल जब ब्रेक होता है तो ये होता है कि अनवाइंडिंग होती है, यानी कि ये कॉल वाले जो उन्होंने कॉल सेलिंग यहाँ पे करी है वो भागकर अगली स्ट्राइक पे शिफ्ट हो जाते हैं और यहां से जो फिर 19,350 आता है तो फिर भाग के यहाँ पे शिफ्ट हो जाते हैं, क्योंकि कॉल राइटर है, जब कॉल सेल करेंगे उन्हें पता है भाई अगर उनकी जो स्ट्राइक है उसके आसपास जाएगा तो वो शिफ्ट करते हैं अपनी पोजीशन को, जिसको हम अनवाइंडिंग बोलते हैं। बट शिफ्ट हमें देखने को ही नहीं मिला यहाँ पे। और यही मैं सुबह बात कर रहा हूँ, ये मैं अपनी टीम से बात कर रहा हूँ कि यार यहाँ पे तो कोई भी शिफ्टिंग देखने को नहीं मिली है, तो it means कि यहाँ पे अभी भी 19,300 पे जो कॉल राइटर है वो बहुत स्ट्रांग है, उनका बहुत स्ट्रांग व्यू है कि भाई मार्केट में सेलिंग देखने को मिलेगी। जैसे ही 316 गया मार्केट, थोड़ी देर बाद जब हमने देखा तो वहीं पे ही 19,270 के आसपास nifty काम कराने लगा। दो सौ पचपन, दो, दो सौ पचपन के आसपास आ गया था मार्केट, मैंने चेक करा था। तो मैंने देखा यार जैसे ही दो मार्केट आया तो 60 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली। तो यहाँ पे आपको एक चीज सीखने को मिलेगी कि जब भी जिस स्ट्राइक में ओपन इंटरेस्ट सबसे ज्यादा है और वहां पे वो लेवल पार हो जाता है, ब्रेक हो जाता है और वहां पे अनवाइंडिंग नहीं मिल रही, तो it means वहां से करेक्शन देखने को मिल सकती है।
फिर थोड़ी देर बाद क्या हुआ, थोड़ी देर बाद हमें देखने को मिला कि जैसे ही मार्केट ने फिर 19,300 का लेवल ब्रेक करा तो वहां पे कॉल राइटर्स को पता चल गया कि अब ये लेवल ब्रेक हो गया है, अब यहाँ से मार्केट जो है 19,350 से 400 जा सकती है। तो उन्होंने फिर अपनी पोजीशन शिफ्ट करनी स्टार्ट करी और उन्होंने जो पोजीशन शिफ्ट करी वो सीधा सीधा करी, यहाँ पे मैं बात करूंगा 19,400 की कॉल में। बिल्कुल ध्यान से समझना, 19,400 की कॉल में एक लाख से ज्यादा ओपन इंटरेस्ट हो गया था दोस्तों। और जो सुबह जो चल रहा था 40,000 के आसपास, 38,000 के आसपास देखा था मैंने सुबह से, और वो एक लाख से ऊपर हो गया था। तो it means कि उन्होंने पोजीशन अपनी शिफ्ट कर लिया 19,400 में। अब यहां से मार्केट जो है एक बार 19,400 के आसपास लग सकता है। वहां पे हमने अपनी बाई पोजीशन छोटी मोटी बनाई थी और उसके बाद देखा कि 19,340 के आसपास अगर आप देखेंगे तो मार्केट की क्या हुई है, क्लोजिंग हुई है। तो कहने का मेरा दोस्तों मतलब ये था, ये समझाने की कोशिश कर रहा था कि कैसे आप अनवाइंडिंग को समझ के भी अपनी पोजीशन बना सकते हैं। बट उसके लिए फिर मार्केट में आपको बैठना पड़ेगा, आपको ओपन इंटरेस्ट देखना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि हमेशा हर मिनट देखना है, पंद्रह मिनट में आधे घंटे में आप चेक करते रहे करो। इसके हिसाब से क्या होता है कि आपको एक लेवल पता चल जाता है, एक ट्रेंड पता चल जाता है। और मैंने काफी एनालिस्टों को जानता हूं कि वो अनवाइंडिंग पे ही काम करते हैं। जब अनवाइंडिंग होती है, जो ओपन यहाँ पे ऑप्शन चेन यानी कि ओपन इंटरेस्ट, जो चेंज इन ओपन इंटरेस्ट बढ़ जाता है, change in open interest basically unwinding को बताता है कि कहां से लोग हैं अपनी पोजीशन शिफ्ट कर रहे हैं। जब लोग भागने लग जाए, शिफ्ट करने लग जाए पोजीशन, अनवाइंडिंग करने लग जाए, तो आपको समझ जाना चाहिए कि मार्केट का जो ट्रेंड है वो पॉजिटिव हो सकता है। ये सिर्फ कॉल साइड में नहीं है दोस्तों, ये पुट साइड में है। अगर मान लो हम देखते हैं कि यहाँ पे 99 लाख का क्या है ओपन इंटरेस्ट है, 99 लाख का ओपन इंटरेस्ट किसमें है, 19,300 की किसमें, पुट में। अब ऐसा होता है कि कल मान लो 19,300 की पुट यानी कि उन्नीस तीन सौ के नीचे मार्केट जाता है, तो वहां पे क्या होगा, अगर मान लो कि अनवाइंडिंग होनी चालू हो रही है, पोजीशन चेंज होके वो फिर 19,250 या फिर 200 में शिफ्ट हो रहे हैं लोग, ये जो ऑप्शन ये ओपन इंटरेस्ट है वो बढ़ना चालू हो रहा है, चेंज इन ओपन इंटरेस्ट में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, it means कि बाजार में गिरावट देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आपको चार्ट की जरूरत नहीं पड़ेगी। हालांकि Technical Analysis के बेस पे आप सारी प्रेडिक्शंस कर सकते हो। कई बार मार्केट में ऐसा देखने को मिलता है कि टेक्निकल चार्ट्स में कोई पैटर्न्स नहीं बने हैं और आप जो ट्रेड बना रहे हो ऑप्शन चेन के डेटा से बना सकते हो। तो इसको सीखना काफी ज्यादा जरूरी है। और अगर आपको ये सिनेरियो में कोई भी कंफ्यूजन होती है तो मेरा नंबर है, हमारी टीम का नंबर है, आप उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बहुत डिटेल में हम आपको ये सारी चीजें बता देंगे। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं इस टॉपिक के ऊपर हम कोई डेडिकेटेड वीडियो बनाए तो कॉमेंट बॉक्स में जाके कॉमेंट जरूर करिए। अगर आपके कॉमेंट पॉजिटिव आते हैं तो मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो आपके लिए जरूर बनाऊंगा। तो आशा करूंगा कि आप जो अनवाइंडिंग का जो प्रोसेस है लाइव मार्केट में किस तरीके से चेंज इन ओपन इंटरेस्ट और ओपन इंटरेस्ट को समझ के आप ट्रेड बना सकते हैं, उसको मैंने बिल्कुल काफी डिटेल में समझा दिया है। और ये हमारा लाइव मार्केट का एक्सपीरियंस है जो सुबह आज हाल फिलहाल में देखने को मिला, वही चीज मैंने आपको बताई और वही चीज मैं आज आपको लाइव स्ट्रीमिंग में बता रहा था। आशा करूंगा इस पॉइंट को आप ठीक से समझ गए होंगे। तो अब मैं जाता हूं डायरेक्टली चार्ट पे और चार्ट पे देखेंगे यहाँ पे मैं nifty का चार्ट को थोड़ा सा जूम करूंगा। लेवल मैंने ऑलरेडी आपको nifty के बता दिए हैं। अब मैं क्या करता हूँ, डायरेक्टली लेके जाऊंगा आपको bank nifty के चार्ट पे, और bank nifty का चार्ट पे भी आप उसी तरीके से ऑप्शन चेन का डेटा देख सकते हैं। सेम जो nifty में देखने को मिला था वैसे ही bank nifty में भी देखने को मिला, बट bank nifty में यहाँ पे कुछ पैटर्न्स हैं उसके बारे में बात करूंगा। यहाँ पे मैं 15 मिनट का चार्ट ले रहा हूँ और 15 मिनट के चार्ट में हमें देखने को मिला है कि एक फ्लैग पैटर्न हमें bank nifty में देखने को मिला है। ये क्या है, फ्लैग पैटर्न है। और फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट मुझे लग रहा है कल के दिन अगर देखने को मिलता है 45,200 के ऊपर अगर मार्केट जाता है तो मुझे लग रहा है कि बाजार में एक तेजी देखने को मिल सकती है। यहाँ पे दोस्तों मैं जो भी चीज़ बता रहा हूँ आपको एजुकेशनल पर्पज से बता रहा हूँ, मैं आपको कोई भी किसी भी तरीके की टिप वगैरह नहीं दे रहा हूँ, सारी चीज़ें एजुकेशनल पर्पज से बता रहा हूँ। तो आशा करूंगा कि आप जो भी ट्रेड लेंगे उसके लिए आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेके या अपनी खुद की रिसर्च लेके ही दोस्तों आप उसमें ट्रेड करेंगे। तो यहाँ पे मुझे मार्केट पॉजिटिव लग रहा है, क्यों लग रहा है, क्या रीजन है bank nifty का, वो मैंने आपको एजुकेशनल पर्पज से बता दिया है। दोस्तों अब मैं एक स्टॉक आपके लिए बताना चाहूंगा, वो है अदानी पोर्ट। अदानी पोर्ट का दोस्तों हम 50 मिनट्स का चार्ट आपके लिए लेंगे। 50 मिनट्स के चार्ट पे यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक पैटर्न बना है, उसको हम थोड़ा डिटेल में समझेंगे। इसको बोलते हैं इवनिंग स्टार पैटर्न। और यहाँ पे ये इवनिंग स्टार पैटर्न देखने को मिला है और इसके बाद क्या बाजार जो है यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक फॉलिंग वेज भी ले लेते हैं, बाजार यानी गिरता हुआ जा रहा है और 15 मिनट के चार्ट पे ये क्या ले रहा है, एक रेजिस्टेंस ले रहा है। तो अदानी पोर्ट का भी एक रेजिस्टेंस जब है वो 740 का हो सकता है। अगर Adani port next trading session में 740 के ऊपर जाता है तो इसमें एक तेजी देखने को मिल सकती है। आ, ये सारी चीज़ें मैं आपको एजुकेशनल पर्पज से बता रहा हूँ, क्योंकि देखिए दोस्तों जब हम मार्केट में काम करते हैं तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप nifty bank nifty में काम करेंगे, आप उसमें स्टॉक्स में भी काम कर सकते हैं, स्टॉक ऑप्शन में भी काम कर सकते हैं। इसी तरीके से मैं Fin nifty के बारे में बात करूंगा। Fin nifty का चार्ट भी हम देख लेते हैं और आपको पता है कि कल Fin nifty की एक्सपायरी है और Fin nifty की एक्सपायरी की बात करेंगे तो यहाँ पे भी सेम पैटर्न देखने को मिला है। आ, ये भी एक यहाँ पे फ्लैग हमें देखने को मिला है, एक बड़ा फ्लैग है। और इसके बाद यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मुझे लग रहा है कि एक फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट जो मिलेगा वो मिलेगा ट्वेंटी थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास, बीस हज़ार तीन सौ के आसपास। यहाँ से Fin nifty भी बुलिश लग दी है और बीस हज़ार चार सौ के आसपास का लेवल इसमें देखने को मिल सकता है। ये सारी चीज़ें मैं आपको एक एजुकेशनल पर्पज से बता रहा हूँ क्योंकि टेक्निकल चार्ट पे ऐसे सेटअप बन रहे हैं। बाकी दोस्तों अगर आप ये सारी चीज़ें डिटेल में सीखना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं, जा सकते हैं हमारी हमारी ऐप पे। ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे है। हमारी ऐप है Chart Analysis के नाम से, वहाँ पे हमारा कोर्स है Technical Analysis का, सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आपको मिल जाएगा। 28 वीडियोस 10 आवर्स का कोर्स है। कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न इंडिकेटर, इसके साथ साथ और भी थ्योरीज हैं, प्राइस एक्शन है, मनी मैनेजमेंट, सारी चीज़ें सिखाई गई हैं। आप एक कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं आठ हज़ार रुपये में। जो हमारा पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है मार्केट का वो सारा हमने झोंक दिया है यहाँ पे। इसके साथ साथ पर्सनल टेलीग्राम चैनल मिलेगा, इस मंथ में दो वेबिनार मिलेंगे। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं।
और इसके साथ साथ जो हमारा प्राइवेट Telegram Channel है वो हम अपने कोर्स के स्टूडेंट्स को देते हैं, जिसमें कुछ रिकमेंडेशंस भी दे देते हैं जिनसे स्टूडेंट्स को काफ़ी बेनिफिट होता है। इसके साथ साथ Technical Analysis ऑप्शन का कॉम्बो कोर्स और ऑप्शन स्ट्रेटजी का कोर्स भी आपको मिल जाता है। अगर आपको Technical Analysis की बारीक नॉलेज चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं, हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। दो ब्रोकर के लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन पे, उनको भी ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। डीमेट अकाउंट खुलवाना है तो वहाँ पे खुलवा सकते हैं, जिसपे मैं आपको टेन थाउजेंड के वर्थ की ई बुक्स अपनी तरफ से प्रोवाइड करूंगा। तो आशा करूंगा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।